अगर आप जीवन में यशस्वी होना चाहते हो, अगर आप जीवन में सक्सेस प्राप्ट करना चाहते हो, तो मेहनत करनी पड़ती है दिड़ता से जीना पड़ता है, डिटर्मिनेशन से जीना पड़ता है, धीरज रखना पड़ता है, पेशेंट बंगना पड़ता है और यदि इन सब का पालन भी करो तब भी कई बार जीवन में चनौतिया आती है चैलिंज आती है हम फेल हो जाते हैं हम गिर जाते हैं और निराश हो जाते हैं सक्सेस का यश का सबसे बड़ा शत्रू है निराशा यदि निराश हो जाओगे तो सब कुछ खो बैठोगे जब भी निराश हो जाना तो बस मा जिराफ को याद कर लिना है जब मा जिराफ अपने बच्चे को जन्द देती है तो माता जिराफ बड़ी उंची होती है और बच्चा उचाई से जोर से जमीन पर गिर जाता है और जैसे बच्चारा समझने का प्रैत्न करता है कि मैं कहां गिर गया तब तक वो मा उस बच्चे के ऊपर खड़ी रहती है और उसको बड़ जोर से लात मारती है उरते हुए बच्चा जाकर कहीं और गिर जाता है और बस अपनी सुदबुद दुबारा इकटा करने का प्रैत्न करता है फिर मा उसके ऊपर आका खड़ी रहती है और दुबारा एक बड़ी जोर से लात मारती है बच्चा समझ जाता है कि यदि मैं कुछ न करूँ न तो लात खाते रहना पड़ेगा अपने बड़े ही कमजोर पैरों पर खड़े रहने का प्रैत्न करता है और जिराफ का बच्चा फिर दुबारा मा हाएकर उसको लात मारती है बच्चा फिर गिर जाता है और समझ जाता है कि यदि मैं खड़े रहकर भागू नहीं तो बस लात खाते रहना पड़ेगा जिराफ का ये बच्चा तेजी से भागने का प्रयत्म करता है और तभी मा आकर अपने बच्चे को चूमती है अलिंगन करती है मा जिराफ भली भाती जानती है कि जंगल में बड़े खुखार पशु है शेर, लोमडी, इत्यादी जो नवजात प्राणियों का मास बड़ा पसंद करते है और मा जिराफ तो बच्चे के साथ उस शेशू के साथ हमेशा नहीं रह सकती तब अगर वो बाहर चली जाए तो इस बच्चे की रक्षा कौन करेगा इसलिए सबसे पहले जैसे उसका जन्म होता है उसको लात मारती है ताकि वो उठना सीखे दुबारा लात मारती है ताकि उसे उठने की जो क्रिया है वो याद रहे दुबारा लात मारती है ताकि केवल उठे नहीं दौड़ना प्रारंब करे जीवन में कई बार चुनोतिया आएंगी चैलेंजिस आएंगी और हम गिरेंगे हम फेल होंगे लेकिन मा जिराब और उसके बच्चे को याद कर लेना चाहिए जब भी चुनोतिया आएं जब भी चैलेंजिस आएं जितनी बार भी आप गिरो उठना सीखो उस बच्चे से उठना सीखो उठके खड़े रहना सीखो खड़े रहके भागना सीखो अगर उठोगे खड़े रहोगे भागना सीखोगे तब यश सक्सेस के उँचे से उँचे शिकर पर पहांचना सीखोगे झाल झाल